आईए बच्चो आज हम आपको संगीत के बारे में कुछ जानकारी देंगे संगीत सुनने सभी को पसंद है? जी हाँ तो संगीत एक ऐसी कला है जो सरवश्रेष्ट कला मानी गई है जिसको सुनने से छोटे बच्चे से लेकर बड़ों तक और पशु पक्षियों से लेकर पौधों तक को भी खुशी होती है और वो संगीत सुनने से आनिम्दित होते है तो इसलिए हम संगीत के बारे में हम आज आपको कुछ जानकरी देंगे कि संगीत क्या है और संगीत कहां कहां व्याप्त है तो प्रकृती में हमारे संगीत हर जगा व्याप्त है संगीत वो है जो ध्वनी हमारे कानों को मधूर लगे और जो स्वर लहरिया हमारे कानों में मधूरता गोले वही संगीत है ठीके संग का अर्थ है उत्तम और गीत का अर्थ है गायन तो जो गीत गायन उत्तम होगा वही क्या होगा संगीत होगा तो अब संगीत की जो शुरुवत नहीं क्या है कि जो द्वनी उत्पन होगी उसी से संगीत होगा तो अब द्वनी के बारे में अर्थात नाध के बारे में आवाज के बारे में हम आपको कुछ जानकरी देंगे अब यह जो नाध है या जो दोनी है यह हमारे प्रकृति में कहां कहां व्यापत है आप बता सकते हैं जैसे पहाडों पर से नदी भाती है जर्मेड़ाती है उसमें भी आवाज आती है उसमें भी द्वनी है और किस-किस चीज में दोने हैं? समद्र की लहरे में हैं और जब बारिश होती हो तब पानी जमीन पे टप-टप-टप करके पड़ता तब भी दोने होती है या फिर हम जब तालाब में एक कंकर फेकते हैं तब भी हमें तक से आवाज आती है और किस-किस जैसे बादल दरचते हैं बिजली कड़कती है तो बादल भी जब एक दुसरे के ऊपर टकराते हैं तब भी दोने होती है और भी नीचर में हमारे प्रकृती में पश्यू-पक्शियों की आवाज है पक्शी चहचाहते हैं जब आंधी तूफान आते हैं तो पत्तो की सरसराठ होती है कोयल की कू होती है तो आदी कई तरह की आवाजे कई तरह के नाद जिसे कहेंगे हम धुने को भी नाद कहा है कई तरह के नाद हमारे इस प्रकृती में विद्यमान है तो अब शोरगूल या कोला हल या ठोका पीटी इस आवाज को हम संगीत उपयोगी द्विने में नहीं ला सकते हैं तो नाग की कुछ विशेशतां होती हैं जिसके आधर पर हम हमारे आसपास होने वाले कई तरह केनाद कई तरह की ध्वने में को हम अलग अलग रोप से भिलन भिलन रोप से भैचान सकते हैं पहचान सकते हैं जैसे हमारे आसपास कई तरह की आवाज आती है टीवी पे गाना चलता रहता है रेडियो पे कई तरह की आवाज है गाना आता रहता है है ना और रस्ते पे से गारियां जाती रहती है यहां घर बैठें बिना देखें किसी ट्रेन की आवाज को भी पहचान ज और तोलीफोन की गंटी है या घड़ी का अलांग बचता है उसकी आवाज तो इस तरीके से या हुनारों दोस्तों की आवाज वोगि हम जो वह दाहर से आपको आवाज लगाते हैं तो आप पहचान जाते हैं कि ये ये दोस्ता है है ये अपनी मां की आवाज तो हर किसी की आवाज को हम अलग-अलग रूप से पहचान सकते हैं तो उसको पहचानने के लिए उसकी क्या विशिश्टा है तो हम जोब उसको नात को हम अलग-अलग पहचान सकते हैं तो उसके बारे में हम आज आपको बताएंगे तो जो भी आवाज या ध्वनी जिस पर हम आहत करते ह अब जैसे इस ये हमारा बनायावा बाद्य है इसके इस तार को हमें छुआ तो क्या हुआ द्वने उपन नहीं ये जो द्वने है इसकी तार के जो आंदोलन होई आंदोलन का मतलब कंपन तो ये जो कंपन होते हैं प्रतिक सेकन में उसके कंपन होते हैं उसी के आधार पर हमार हम संग्रीत कारों ने प्राचीन संग्रीत कारों ने स्वरों की उपत्ति की है और हर मात की उचाई निचाई को नापा है जैसे हम धीरे से बोलते हैं तो उस नाद की कंपन धीरे धीरे होते हैं और जो हम जो उसे चिलाते हैं जो उसे आवास करते हैं तो उसके कंपन ध्वने क जादा होते हैं, तो इस तरीके से मायत को हम अलग-अलग रूप में पहचान सकते हैं, तो अब हम ये देखेंगे कि मायत से स्वरों की उत्पत्ति कैसे होती है, तो जितने कंपल होंगे, जितने आंदोलन होंगे, तो वैसे ये एक स्वर बनता है, उससे जादा आंदोलन तिसला उसके आगे और आंदुलन होंगे इस तरीके से संगीतकारों ने हमारे यहां संगीत में साथ स्वरों की रचना की है और हम जो अपने गले से गाते हैं तो हमें यह भगवान में हमको एक आवाज दी है जिसके द्वारा हम एक दुसरे से बातचीत कर सकते हैं और हमारे क प्रकट करने के लिए संगीत के स्वर होंगे तो जिसके द्वारा हमारा संगीत होता है तो इस परिकेसे संगीत की उत्पत्ती हुई है